हाय दोस्तों, welcome to KB learnings. Innate immunity के बारे में अपने लोगों ने बात कर ली है और आज हम बात कर लेते हैं Acquired immunity के बारे में। टाइम वेस्ट ना करते हुए आइए जानते हैं Acquired immunity. Acquired immunity एक ऐसे टाइप की इम्यूनिटी है जो कि पूरी लाइफ टाइम में अपने लोग एक्वायर करते हुए अपनी लाइफ को व्यतीत करेंगे। एक इम्यूनिटी होती है जो कि हमारे पास जन्म से ही प्रेजेंट होती है, उसको अपने लोगों ने बोला था innate immunity, और ये दूसरे टाइप की इम्यूनिटी है जो कि अपने लोग पूरी लाइफ टाइम में एक्वायर करते हुए अपनी लाइफ को व्यतीत करते हैं, जीवन, जीवन व्यतीत करते हैं। इस टाइप की इम्यूनिटी को बोलते हैं Acquired immunity. Acquired immunity कैसे बनेगी? जब कोई पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर करेगा और उस पैथोजन को हमारी इम्यूनिटी नहीं जानती, यानी कि जब कोई पैथोजन पहली बार हमारी बॉडी में एंटर करता है उस दौरान जो इम्यूनिटी प्रोड्यूस होती है उसको कहा जाता है Acquired immunity. अब Acquired immunity डेवलप हो सकती है किसी पैथोजन की वजह से, वैक्सीनेशन की वजह से, या फिर अपने लोग किसी डिजीज़ के कांटेक्ट में आ जाए उसकी वजह से। थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं Acquired immunity को और थोड़ा सा फिगर की मदद से भी समझते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं डिटेल में समझना। Acquired immunity, हमारी बॉडी जीवन भर में कई सारे पैथोजन से इंटरेक्ट करती है और ये कई सारे पैथोजन, जैसे कि पैथोजन क्या होता है, जो भी ऑर्गेनिज्म, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वायरस या फिर बैक्टीरिया हमारी बॉडी को हार्म कर सकता है उसको नाम दिया जाता है पैथोजन का। अब पैथोजन जो कि हमारी इम्यूनिटी के लिए, हमारी बॉडी के लिए अनजान है, उससे पहली बार हमारी बॉडी का जब इंटरेक्शन होगा उस दौरान जो इम्यूनिटी प्रोड्यूस होती है उसको बोलते हैं Acquired immunity. यानी कि हमारी बॉडी जब पहली बार किसी चीज़ से, किसी पैथोजन से कांटेक्ट कर रही होगी, हमारी इम्यूनिटी उससे फाइट कर रही होगी, उस टाइम जो इम्यूनिटी डेवलप होगी उसको बोलते हैं Acquired immunity. और एक बार अगर हमारी बॉडी किसी पैथोजन के साथ इंटरेक्ट कर ले, फाइट कर ले, उसको पहचान जाए, तो वो पूरी लाइफ हमारे पास उसकी जो मेमोरी है वो सेव रहती है। जो भी Acquired immunity प्रोड्यूस होती है उसमें होते हैं तीन मेन पॉइंट। प्राइमरी रिस्पॉन्स, यानी कि पहली बार जब इंटरेक्शन हो रहा होगा। सेकेंडरी रिस्पॉन्स, पहली बार के बाद अब second time, third time, fourth time, यानी कि जितनी भी बार वायरस या फिर पैथोजन हमारी बॉडी में बॉडी में एंटर करेगा उसके बाद जो भी रिस्पॉन्स आएगा उसको बोलते हैं सेकेंडरी रिस्पॉन्स। और सबसे इम्पॉर्टेंट थर्ड पॉइंट कि हमारे पास जो Acquired immunity है वो बेस्ड होगी मेमोरी के ऊपर। अब इन तीनों पॉइंट के बारे में अपने लोग अगली वीडियो में बात करेंगे, जहाँ पे बात करी की जाएगी प्राइमरी और सेकेंडरी रिस्पॉन्स की, वहाँ पे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। फिलहाल यहाँ पे आप देखिए Acquired immunity के कुछ फीचर्स के बारे में बात की जा रही है। Acquired immunity स्पेसिफिसिटी है, यानी कि ऐसी इम्यूनिटी है जो कि स्पेसिफिक है। जैसे कि हमारी बॉडी में अगर कोविड का इन्फेक्शन, कोविड का जो वायरस है वो एंटर किया था, तो हमारी बॉडी केवल और केवल कोविड के वायरस को ही पहचानती है। उसके अलावा अगर कोई नया वायरस हमारी बॉडी में एंटर करेगा उसको हमारी बॉडी नहीं पहचानती है और पहली बार उसको किल करने में हमारी बॉडी को लगेंगे कुछ ज़्यादा आवर्स या फिर ज़्यादा टाइम वहाँ पे लगेंगे उस वायरस को किल करने में। तो स्पेसिफिसिटी है, स्पेसिफिक यानी कि जो जो चीज़ें हमारी बॉडी जिनको पहचानती जा रही है केवल और किन्हीं, केवल और केवल उन्हीं चीज़ों पे हमारी बॉडी का, हमारी इम्यूनिटी का जो रिस्पॉन्स है वो देखने को मिलेगा। दूसरी कंडीशन है डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी यानी कि हमारी बॉडी में जितने भी, देखिए लाइफ टाइम में कई सारे पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर करते हैं और इन कई सारे पैथोजन्स को पहचानने के लिए हमारी बॉडी, हमारी इम्यूनिटी अपनी मेमोरी को सेव रखती है और कई काफ़ी सारी वैरायटी ऑफ पैथोजन्स को हमारी बॉडी पहले से ही जानती है। इसको बोलते हैं डाइवर्सिटी। इसके बाद discrimination between self and non self. हमारी बॉडी की इम्यूनिटी हमारी बॉडी के सेल्स, हमारी बॉडी के हर एक ऑर्गन को पहचानती है और अगर कोई बाहर का सेल वायर, बाहर का कोई, कोई पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर करता है तो हमारी बॉडी की इम्यूनिटी उसको किल कर देती है या फिर उसको पहचान के उसको डीएक्टिवेट कर देती है। तो हमारी बॉडी की इम्यूनिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से अपने बॉडी को बहुत अच्छे तरीके से जानती है। बॉडी की सेल, बॉडी के ऑर्गन्स, बॉडी के टिश्यू, जितनी भी सारी चीज़ें हैं उन सभी को बहुत अच्छे से पहचानती है। तो डिस्क्रिमिनेट कर लेती है, यानी कि पहचान जाएगी कि ये हमारी बॉडी का पार्ट है और ये हमारी बॉडी का पार्ट नहीं है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहा है मेमोरी। Acquired immunity बेसिकली पूरी की पूरी बेस्ड होती है मेमोरी के ऊपर। मेमोरी क्या है? देखिए, पहली बार जब इंटरेक्शन हुआ होगा, आप जब पहली बार किसी नए व्यक्ति, अनजान व्यक्ति को देखेंगे, उससे जब आपकी बातचीत होगी तो आपके, आपकी मेमोरी में काफ़ी सारी चीज़ें उसके बारे में नोट डाउन हो जाती हैं। जैसे कि उसका ओवरऑल जो, जो स्ट्रक्चर है वो कैसा था, उसका ओवरऑल बोलचाल की भाषा कैसी थी, उसका जो भी उसके बेसिकली जितने भी सारे उसके जो फीचर्स हैं वो आपको पता चल जाएंगे। और उस टाइम जो मेमोरी क्रिएट होती है वो होती है हमारी प्राइमरी रिस्पॉन्स की मेमोरी। उसके बाद आप अब अगली बार जब उससे मिलेंगे तो आपको जो इंटरेक्शन करने में है वो थोड़ा सा आसानी होगी। सेम इसी तरीके से हमारी इम्यूनिटी में जब कोई पहली बार पैथोजन आता है उस टाइम मेमोरी क्रिएट की जाती है और सेकेंडरी बार यानी कि उसके अलावा जितने भी बार हमारी बॉडी में वही सेम पैथोजन एंटर करेगा उस टाइम जो मेमोरी प्राइमरी रिस्पॉन्स में क्रिएट की गई थी वो यूज़ की जाएगी। अगर यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा है तो अगली वीडियो में आप देखिएगा, वहाँ पे पूरा क्लियर हो जाएगा जब हम लोग प्राइमरी और सेकेंडरी रिस्पॉन्स की बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं।
Acquired immunity में कई सारे सेल्स प्रेजेंट होते हैं। देखिए, जब इम्यूनिटी की बात होती है तो इम्यूनिटी में ऐसा नहीं है कि हमारी बॉडी में कुछ जो सेल्स हैं वो वहाँ पे रिस्पॉन्सिबल हैं, कुछ हार्मोन्स सॉरी कुछ केमिकल्स वगैरह वहाँ पे वहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होते हैं। कई सारी चीज़ें मिल के बनाती हैं इम्यूनिटी। Acquired immunity में कई सारे सेल्स हैं, जैसे कि हमारे पास है एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल। अब ये क्या है, इसके बारे में डिटेल में वीडियो आने वाली है। लिम्फोसाइट के बारे में भी वीडियो आएगी और लिम्फोसाइट में होते हैं टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट। तो Acquired immunity के बेसिकली तीन सेल्स होते हैं, APC antigen presenting cell, T lymphocyte और बी लिम्फोसाइट। अब इन्हीं सेल्स के बेसिस पे Acquired immunity को तोड़ा गया है दो प्रकार में। सबसे पह-, सबसे पहले हमारे पास cell-mediated immune system या फिर CMI, दूसरा हमारे पास Antibody-mediated immune system। तो हमारे पास अपने लोग बात करेंगे दो टाइप की इम्यूनिटी की, जो कि हमारी आएगी Acquired immunity के अंदर, CMI और AMIS। ठीक है, अब इनके बारे में अपने लोग अगली वीडियो में बात करेंगे। फिलहाल अपने लोग अगली वीडियो में समझने वाले हैं कि प्राइमरी और सेकेंडरी रिस्पॉन्स क्या होता है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर भी करें। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Good bye.